हेलो फ्रेंट्स विलकम टू माई चैनल विभामी.com में आप सभी का स्वागत है तो फ्रेंट्स चलिए आज हम नए प्रकार का डॉरमेट बनाते हैं जो बहुत ही आसान है जो किसी को भी नहीं बनाना आता है वो भी उस डॉरमेट को बना सकता है तो चलिए आज आप सभी को सिखाते हैं नया डिसाइन का डोरमेट जो बनेगा सिर्फ एक पंदे से तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं सबसे पहले हम सलाई लेंगे और उसमें एक नोट बांथ लेंगे तो एक note बांदने के बाद फिर दिखाते हैं कि हम इसको कैसे बनाएंगे ये देखे इसमें हम one note लगा लेंगे और two round में लगा लेंगे जिससे एक खुले ना हमारा नीचे का तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है तो ये हमने लगा लिया है एक note और बनाना इस्टार्ट करते हैं तो हम पहले सबसे पहले क्या करेंगे इसमें इस फंदे को इस तरह से पिलाएंगे और ये इस धागे को जो है हम इसके नीचे से ऐसे घुमा कर इसके अंदर ऐसे बहुत स् आप लोग ध्यान से देखिएगा ये देखिए अब हमारे ये क्या हुए दो फंदे बनके रेडी हो गया है ये देखिए दो फंदे बन गया है तो इसके बाद ये देखिए हमारे दो फंदे बन गया है ये देखिए इसके बाद हम क्या करेंगे फिर उसी तरह से इसमें इस थागे को जो है इस सलाई के ऐसे राउंड में घुमा के और इसमें बिन्ना है ये देखे ऐसे ये वन और ये हमारे त्री फंदे बन गया है ये देखे त्री फंदे बन गया है और इसके बाद फिर त्री के बाद आगे बनाएंगे फिर इसी तरह गोल राउंड करके और ऐसे 2 हो गए, 3, and ये 4, 4 हो गए, 4 पंदे, उसके बाद, फिर उसी तरह बनाएंगे, ये देखे, 1, 2 हो गए, 3, 4, और ये 5, 5 पंदे हमारे हो गए, फाइफ फंदे एक बाद क्या करेंगे हम यहां से अब दूसरा करलर लगा लेंगे तो चलिए दूसरा करलर लगाते हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इसके दो फंद तीन अभी इसमें हमारे 1,2,3,4,5 फंदे वे 6 फंदे हो जाए तो चलिए एक बार और बनाते हैं यह 1,2 हो गया 3,4,5 एंड यह 6 फंदे हो जाए और यह फिर एक पंदा बढ़ाएंगे 2,3,4,5,6 और यह 7 फंदे हो गए हमारे यह तो अब हम इसमें क्या करेंगे इन 7 फंदों में से अब इसमें हम यह 2 फंदे छोड़ देंगे और 3 फंदे इधार और 3 फंदे इधार हम छोड़ देंगे और यह 2 का फंदा इसको हम दूसरे कलर से बीनेंगे तो चलिए बनाते हैं तो पहले सबसे पहले तो हम इसको बीनेंगे 1, 2, 3, 3 फंदे हमने बीन लिए और ये फंदा हम दूसरे कलर से बनाएंगे तो चलिए इस कलर से बनाते हैं तो हम क्या करेंगे हमारा डबल रोहर तो इसले एक फंदे को हम ऐसे ही बना लेंगे 1 और इसको छोड़ देंगे तो जो हमारा ये white वाला color था इसको हम आगे कर लेंगे तो ये वाला color अब हम इससे बीनेंगे 1, 2 और ये 3 3 हमने बीन लिए ये देखे एक पंदा हो गया आप चलिए इसके आगे बनाते हैं तो ये वाला फंदा था इसमें हम फिर उसी तरह बढ़ाते हुए जाएंगे हर फंदे में किनारे से 1, 2, 3 इधर हो गए और 3 इधर अब इनको हम क्या करेंगे अब ये इस वाले फंदे को अभी हम एक ही बार भीनेंगे तो 1 ये देखे अब इसको क्या करेंगे हम इस तरह से इसके पीछे जाके अब इसको इस तरह क्रॉस करके ये हम बना लेंगे जिससे हमारी एक लाइन तयार हो जाएगी 1 और ये वाला फंदा फिर पीछे कर देंगे और इस वाले वाइट धागे को आगे लाके बीनेंगे 1, 2, 3 और ये 4 इसको हमने 4 बीन लिया फिर देखते हैं आगे क्या करते हैं फिर इसके बाद हम क्या करेंगे ये फंदा फिर उसी तरह से गोल्ड राउंड सेफ में करते हुए अब 1 फंदा बढ़ाएंगे वाट 2 हो गया हमाए 3 और ये 4 और ये 4 फंदा हो गया इधार हमारे और इनको हम क्या करेंगे इनको हम एक एक फंदा ब्लू कलर से बीनेंगे तो चले ब्लू कलर से बीनते हैं और इसको हम क्या करेंगे ये आगे लिया आएंगे इससे हमें उस पार जाना होगा वान तू एंड ये थ्री तो अब हम क्या करेंगे इस वाले धागे को हम इसी में गोल्ड राउंड करते हुए आगे बढ़ाते रहेंगे जिससे हमारा जो है फिनिसिंग बहुत अच्छी आए तो ये हमारे पहले तो वन फंदा था आप ये थ्री फंदे हो गए अब इसमें हम क्या करेंगे इस तरह से फिर ये ही फिर बीनेंगे इधर थ्री है तो ये थ्री फंदे हमारे हो गए अब इधर थ्री है इधर फोर है अब इधर भी फोर हो जाएंगे तो हम क्या करेंगे इसको फिर फोर बीनेंगे ये देखे अब ये एक पंदा बढ़ जाएगा दोनों त ये वाला फंदा हम four अब इनको हम क्या करेंगे ब्लू कलर से भीनेंगे तो इसको हम आगे लेके आएंगे और ये one, two, और ये three हमाये फंदे हो गया हम ये देखिए और उसके बाद अब ये वाले फंदे हम ये ग्लू पीछे कर देएंगे और ये white को आगे ली आएंगे और ये 1, 2, 3 and 4 आपको पहले लग रहा होगा कि इसमें इधर एक तरफ कम एक तरफ ज्यादा तो ऐसा नहीं है इस तरफ अब हम इधर क्या करेंगे देखो 4 इधर भी हो गए 4 इधर भी हो गए आप जब इंधर भीश्यादा हो जाएगा इधर जाएँगे तो यह अब इसको क्या करेंगे हम ऐसे बनायों हो जाएगा तो फिर आगे दिखाते हैं में इतना बनाने के बादा और आगे दिखाते हैं